तो EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Bsc Nursing Admission की लेटेस्ट अपडेट जारी की गई है। NEET के द्वारा एक और नया नोटिफिकेशन जारी किया गया। तो इस नोटिफिकेशन में क्या दिया गया संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों NEET के द्वारा ये एक और नया पब्लिक नोटिस जारी किया गया जो 6 अगस्त 2021 को जारी किया गया था। और इसमें जो सब्जेक्ट है वो आप चेक कर सकते हैं, urgent attention for BSc nursing, BSc honours nursing courses aspirant, तो ये इनके लिए जारी किया गया है। आपकी EXAM डेट है दोस्तों 12 सितंबर 2021 को है NEET की। तो अभी इनके द्वारा पहले एक नोटिस जारी किया गया था, उसमें मेंशन किया गया था कि जो भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी अगर NEET यूजी का स्कोर को यूटिलाइज़ करके बीएससी ऑनर्स या Bsc Nursing या जो अलाइड कोर्सेज हैं तो उनमें अगर एडमिशन प्रोसेस को कंप्लीट करना चाहते हैं तो वो NEET स्कोर को यूटिलाइज़ कर सकते हैं, उसमें कंपलसरी नहीं दिया गया था। लेकिन अभी काफ़ी सारे बच्चों के मैसेज आ रहे हैं, वो भी बता रहे हैं कि जो प्राइवेट कॉलेज हैं वो जो मैनेजमेंट कोटा से सीट लेते हैं वो भी NEET को कंपलसरी कर रहे हैं। तो वो दोस्तों वो उनके बेसिस पे है कि वो NEET को कंपलसरी करते हैं या नहीं करते हैं, ये कोई मैंडेटरी नहीं है। काफ़ी सारे कॉलेज ने नोटिस भी जारी कर दिया गया है। जिन जिन कॉलेज या यूनिवर्सिटी का नोटिस जारी किया गया उसके रिगार्डिंग मैंने आपको सेपरेट वीडियोज़ है वो प्रोवाइड करवा दिए हैं। तो जिन अब बच्चों को इसके बारे में इन्फॉर्मेशन लेनी है कि किन किन कॉलेजों ने पब्लिक नोटिस जारी किया गया तो चैनल पर सारी वीडियोज़ अवेलेबल हैं, तो आप उनके माध्यम से इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो दोस्तों जो मैनेजमेंट कोटा के तहत प्राइवेट कॉलेज हैं वो सीट अलॉट करवाते थे Bsc Nursing के कोर्सेज के रिगार्डिंग, तो वो भी अब क्या है कि काफ़ी सारे बच्चों ने मैसेज किया लेकिन उनके लिए वो कंपलसरी नहीं है। तो वो भी क्या है NEET का फॉर्म फिल करवा रहे हैं, एडमिशन उनका पहले ही करवा रखा है। लेकिन पहले होता यह था कि वो ट्वेल्थ मार्क्स के बेसिस पे भी एडमिशन प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते थे। तो यहाँ पे जो आईएनसी है, आईएनसी इंडियन नर्सिंग काउंसिल को भी इसमें ऐड कर लिया गया है। तो जो भी नोटिस आता है दोस्तों उसमें आईएनसी का भी इसमें मेंशन रहता है। तो जो आपकी डिग्री है Bsc Nursing की तो वो आईएनसी के तहत अप्रूव होके ही आपकी बनती है। तो इसमें जो आपका नया नोटिस जारी किया गया है, the candidate who desires to take admission to BSc nursing, BSc honours nursing may please note the following criteria is communicated by Indian nursing council. तो इंडियन नर्सिंग काउंसिल का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके रिगार्डिंग ये नोटिस जारी किया गया है। तो इसमें क्या आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है, इसमें जो आपकी एज है वो आपकी होनी चाहिए मिनिमम आपकी 17 साल। जो मैक्सिमम है, मैक्सिमम का इस पर कहीं भी नहीं मेंशन नहीं कर रखा है। 31 दिसंबर को आपकी मिनिमम एज है वो आपकी 17 साल हो जानी चाहिए। जो सेकंड आपका जो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसके रिगार्डिंग आपको दिया गया है कि आपके 10+2 आप पास आउट होना चाहिए, उसमें आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, और आपका जो कोर सब्जेक्ट है वो इंग्लिश होना चाहिए। और उसमें आपके अगर आप 45% मार्क्स है वो आपके होने चाहिए क्लास ट्वेल्थ में। और इसके अलावा अगर आपने स्टेट गवर्नमेंट के किसी भी स्कूल से या आप सेंट्रल गवर्नमेंट के किसी भी स्कूल से एनआईओएस, इसमें बिल्कुल मेंशन किया गया है एनआईओएस, एनआईओएस के तहत आप एमबीबीएस के लिए अप्लाई नहीं कर सकते उसकी काउंसलिंग में। लेकिन यहाँ पे से जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एन आई ओ एस का जो प्रोग्राम चलाया जाता है उसके तहत आप Bsc Nursing में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आपने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में आपने 45% मार्क्स अवेल किए हैं तो आप अगर एन आई ओ एस से किया है तो आप Bsc Nursing के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें भी वही सेम है, एन आई ओ एस से कर रखा तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और कोर सब्जेक्ट आपका इंग्लिश होना चाहिए। 45% मार्क्स आपके जो रिजर्व कैटेगरी से नहीं है उनके लिए, और जो रिजर्व कैटेगरी है जैसे S C S T O B C है तो उनके लिए जो आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और कोर सब्जेक्ट इंग्लिश में आपके 40% मार्क्स है वो आपके इसमें मिनिमम होना चाहिए, और 45 है वो आपके अदर जैसे आपके जनरल कैटेगरी से है, ई डब्ल्यू एस से उनके लिए है। और आपका जो इंग्लिश सब्जेक्ट है वो कंपलसरी होना चाहिए ट्वेल्थ में। एन आई ओ से करने वाले काफ़ी बच्चों का इंग्लिश सब्जेक्ट नहीं होता है तो वो कंपलसरी इसमें होना चाहिए। और इसमें जो रिजर्वेशन पॉलिसी है वो आपका इसमें जो फिजिकल हैंडीकेप है उनके लिए 3% रिजर्वेशन कैटेगरी दी गई है कि जो भी इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी या कॉलेज अगर नीट यूजी के स्कोर के बेसिस पे Bsc Nursing Admission देता है तो उनको 3% है वो आपका इसमें जो फिजिकल हैंडीकेप, अ, स्टूडेंट हैं तो उनके लिए इसमें रिजर्वेशन का भी प्रावधान किया गया है। तो दोस्तों ये एलिजिबिलिटी के रिगार्डिंग यहाँ पे ये नोटिस जारी किया गया है। तो जो बच्चे अभी तक फॉर्म फिल नहीं कर पाए हैं, 10 अगस्त में आपको फिर से बता देता हूँ कि 10 अगस्त है ये आपके नीट यूजी की लास्ट डेट है। तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि आप सभी बच्चे नीट यूजी का फॉर्म ज़रूर फिल कीजिए, क्योंकि आगे जाके जिस कॉलेज से अभी तक जिन्होंने नोटिस जारी नहीं किया गया है तो हो सकता है कि वो नोटिस बाद में जारी कर दें, तो आपके पास में कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। और काफ़ी सारे जो प्राइवेट कॉलेज हैं वो नीट का एप्लीकेशन फॉर्म है वो उसके बेसिस पे भी एडमिशन दे रहे हैं, क्योंकि उसमें चाहे आप, अ, जो मैनेजमेंट कोटा से दे रहे हैं उसमें आप चाहे एडमिशन लेना चाहते हैं, कितना भी स्कोर किया हो वो मायने नहीं रखता, उसमें बस आपने नीट का एप्लीकेशन फॉर्म पर फिल करके और आपने एग्जाम दिया हो तो मैनेजमेंट कोटा जो प्राइवेट कॉलेज में उनकी बात कर रहा हूँ। गवर्नमेंट कॉलेज में आपको जो काउंसलिंग के तहत है वो एडमिशन प्रोसीजर उसमें आपकी कम फीस लगती है। तो दोस्तों काफ़ी सारी चीज़ें हैं वो बदल दी गई है अब की बार बीएससी ऑनर्स या Bsc Nursing कोर्सेज़ के लिए। तो आपको मैं यही कहना चाहूँगा कि आपका नीट यूजी का फॉर्म ज़रूर फिल कर दीजिए, क्योंकि इन फ्यूचर जिस कॉलेज से आप उम्मीद लगा के बैठे हैं उन्होंने अभी तक पब्लिक नोटिस जारी नहीं किया गया, तो अगर पब्लिक नोटिस जारी कर दिया और उन्होंने ये मेंशन कर दिया कि नीट स्कोर के बेसिस पे आपका एडमिशन प्रोसेस होगा, तो दोस्तों फिर आपके दिक्कत हो जाएगी, समस्या खड़ी हो जाएगी। तो दोस्तों ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको कंप्लीट करना होगा और मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ 10 अगस्त लास्ट डेट है, 5 बजे तक आपको टाइम दिया गया है। आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं, हर एक नोटिफिकेशन में जो एनटीए के द्वारा जारी किया जाता है उसमें जो लास्ट डेट है वो 10 अगस्त 2021 5 बजे तक है। उससे पहले ही आप फॉर्म फिल कर दीजिए। मेरा तो ये कहना है कि आज ही फॉर्म फिल कर दीजिए, क्योंकि लास्ट डेट को 2 दिन तक आपका जो सर्वर है वो डाउन रहता है, वो कुछ ना कुछ इश्यू रहता है, उस वजह से आपका फॉर्म फिल नहीं हो पाएगा। तो आप अभी फॉर्म फिल कर दीजिए। और दोस्तों आपको 1 मंथ में किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है कि आपका अच्छे से अच्छे जो आपका गवर्नमेंट कॉलेज हो तो उसमें आपका एडमिशन है वो हो सके।
तो उसके लिए दोस्तों आपको मॉक टेस्ट सीरीज है वो अवेल करनी है। आप इतने शॉर्ट टाइम में बस आपके पास में एक यही ऑप्शन है कि आप उस मॉक टेस्ट सीरीज के बेसिस में आप अच्छा स्कोर गेन कर सकते हो। और दोस्तों मैं आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी देता हूँ कि जो मॉक टेस्ट पेपर है, जो मॉक टेस्ट सीरीज है मेरे द्वारा प्रोवाइड की जा रही है, अगर आप उनको भी अवेल कर लेते हो और अच्छे से उनके अगर आप सॉल्यूशन देख लेते हो और उनको पेपर को अच्छे से कर लेते हो तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी देता हूँ कि आप इतना स्कोर करने लायक हो जाओगे कि आपको बेस्ट से बेस्ट गवर्नमेंट कॉलेज भी है वो भी अगर NEET यूजी के स्कोर के बेसिस पे अगर आप लेना चाहते हो तो वो भी आपको मिल जाएगी दोस्तों। तो आप ये मॉक टेस्ट पेपर ज़रूर अवेल कीजिए। इसमें आपको 65 प्लस मॉक टेस्ट पेपर हैं, ये आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। आपको पीडीएफ फॉर्मेट में आप डाउनलोड करके इनको आप अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। कोई भी इशू है, कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं दोस्तों। और आप किस तरीके से अवेल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन होकर आएगा। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं BSc nursing through NEET 65 plus mock test paper series with detail answer solution. ये सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आपको हर एक क्वेश्चंस का आप जैसे अटेम्प्ट कर लेंगे, आपको पीडीएफ फॉर्मेट में आप एनालिसिस कर सकते हैं और हर एक क्वेश्चन का आपको डिटेल आंसर सॉल्यूशन मिलेगा। तो दोस्तों एक कंप्लीट सिलेबस बेस्ड आपके इलेवंथ ट्वेल्थ एनसीईआरटी का जो सिलेबस आता है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का, उसके बेस्ड पे जो आपके एग्जाम परस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको इसमें इंक्लूड किया गया, उसी के बेसिस पे आपको डिजाइन किया गया। और दोस्तों आपको एजीटी इसमें से काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे। अगर जिन बच्चों ने इसकी अच्छे से स्टडी कर ली तो दोस्तों आप श्योर रहिए कि आपका Bsc Nursing में अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज भी लेना चाहते हैं तो वो हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगी। आप इतना स्कोर कर लेंगे दोस्तों कि आपको इसके अलावा कहीं से बाहर से भी स्टडी करने की जरूरत नहीं रहेगी। ये sixty five plus mock test paper आपके लिए वन मंथ की स्टडी में एनफ है। और रोज़ के आपको दो मॉक टेस्ट पेपर वो तो आपको कैसे भी एनी how आपको कंप्लीट करनी ही है। और इसकी, इसको किस तरीके से आप अवेल कर सकते हैं दोस्तों, तो दोस्तों इसकी जो कॉस्ट है वो मात्र फोर डबल नाइन रुपीज़ है। अगर आप मार्केट से कहीं से भी परचेज करते हो तो दोस्तों आपको दस से पंद्रह मॉक टेस्ट पेपर के भी आपको हज़ार से पंद्रह सौ रुपये आपको देने पड़ते हैं। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल मिनिमम कॉस्ट में आपको फोर डबल नाइन में ये मॉक टेस्ट अवेल कर सकते हैं और ये आपके लिए बूस्टअप का काम करेंगे। आप अपनी प्रिपरेशन को इस मॉक टेस्ट पेपर के बेसिस पे आप इंक्रीज कर सकते हैं, आपकी जो स्ट्रेंथ है उसको समझ सकते हैं, वीकनेस क्या है आप उसको भी समझ सकते हैं, और जो टॉपिक आपका वीक है वो आप अच्छे से जो शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं उनके बेसिस पे रिवीजन कर सकते हैं। जिन्होंने अभी स्टडी नहीं किया तो वो भी इस मॉक टेस्ट पेपर को ज़रूर अवेल कीजिए, उनके लिए तो ये मस्ट है दोस्तों, क्योंकि यही एक ऑप्शन है कि आप अच्छा स्कोर है वो मॉक टेस्ट पेपर के सीरीज़ के बेसिस पे अपना स्कोर है वो अच्छा गेन कर सकते हैं। तो आपको करना क्या दोस्तों, यहाँ बाय now पे क्लिक करना है। बाय now पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको क्या नेम फिल करना है, अपनी डिटेल्स, आपका एक्टिव ईमेल आईडी फिल करनी है, आपका फ़ोन नंबर फिल करना है, और आपकी जो एक्टिव ईमेल आईडी है वो ईमेल आईडी आपको सही फिल करनी होगी, क्योंकि आप जैसे ही इसका पेमेंट कंप्लीट करेंगे तो आपको डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। आप जैसे ही नेक्स्ट करेंगे आपको पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ पे आपको net banking, credit card, debit card, PhonePe या पेटीएम से आप पे कर सकते हैं। फिर उसके तुरंत बाद आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं।
और अगर वहाँ से डाउनलोड नहीं करते हैं तो जो आपने ईमेल आईडी यहाँ फिल किया, यहाँ पे भी एक लिंक जाएगा जहाँ पे आपको ईमेल जाएगा, उस ईमेल में आपको एक लिंक मिलेगा, वहाँ डाउनलोड फाइल लिखा हुआ आएगा, वहाँ से भी आप फाइल डाउनलोड करके इसको आप अच्छे से रीड कर सकते हो। दोस्तों ये आपके लिए एक काफ़ी अच्छा सुनहरा मौका है, क्योंकि काफ़ी सारे जो चेंजेस किए गए हैं इस साल, तो कंपटीशन काफ़ी टफ होने वाला है। जो बच्चे इसको लाइटली लेके चल रहे हैं तो वो उन पे डिपेंड करता है, क्योंकि अगर वो लाइटली लेके चलेंगे तो उनकी सीट कोई और ले जाएगा। तो दोस्तों यही है, अगर अच्छी मेहनत करोगे, अच्छा स्टडी मटेरियल फॉलो करोगे और स्मार्टनेस के साथ में स्टडी करोगे लास्ट टाइम में, तो आपको हंड्रेड परसेंट आपको सीट मिल जाएगी। और अदरवाइज अगर आप इधर उधर ऐसे टाइम वेस्ट करते रहोगे, क्योंकि टाइम बिल्कुल कम बचा है, इतने कम टाइम में आपको अच्छे से स्मार्टनेस के साथ में स्टडी करनी है। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आई थी, अदर कोई भी फर्दर अपडेट आएगी इन फ्यूचर तो आपको वीडियो माध्यम से इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दीजिए। कोई भी इशू है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। इंस्टाग्राम पे आपको इंस्टेंट रिप्लाई देखने को मिलेगा। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।